ये जो किसानों का जो अंदोलन चल रहा है जिसमें 500 से जादा किसान संथन हैं इनका मुख मांग यह है कि केंदर सरकार के द्वारा इस देश का किसान इस देश का खेत और हमारे देश की आजादी को बरबात करने के लिए अडानी अंबानी के पक्ष में केंदर सरकार ये तीन कानून का आजसे ये है कि हमारे देश के अंदर जो मंडी विवस्ता थी मंडी विवस्ता को चौपट करने के लिए सरकार सरकारी मंडियों के समनांता प्राइवेट मंडियों को खाध्यान खरीदने की इजाज़त दे रही है मंडी कानून में सरकार ने संसोधन कर दिया यह ज इसका आजसे हुआ कि अड़ानी अबानी जैसे जो भृापारी और अध्योके घराने जो हैं ये मनमानी दरौवरों पे किसानों की फत्लें को खरी देंगे ठाज़ी अपने गोदामों के इंदर जाम करेंगे और उसके बाद जब किसानों के घरों से फतले खतम हो जाएंगी उसके बाद बाद बजार में मन्चाही कीमतों इसको बेचेंगी दूसरा कानून जो है जिस कानून का इनने नाम दिया है मूल्यों का अस्वासन क्रसी सिवा ससक्तिकर्ण सरक्षन इस कानून का आसर यह है कि हमारे देश के अंदर जो किसान है और कि हानियमभानी कि लोषकर टाटा विड़ल डालमिया चरतरां बहरतरां करो है कि लूषकर weirdo két के जैसे जो देशिब और बुदेशी कंपनिया जो है यह विदेशी देशि कंपनिया किसानों के साथ 10 साल का अनुबंध करेंगी और अनुबंध होने के बारद कमपनी तै करेंगे कि हमारे खेत में कौन सा बीज बोया जाएगा बीज के साथ ये तै करेंगे कि बीज के साथ कौन सा खाट डालना है कौन सी कीट ना सक दवा डालना है और उसके बाद किसान अपने खेत में बीज बोने के लिए स्वतंतर नहीं होगा दूसरा खत्रा जो इस का लाब किसानों को नहीं मिलेगा अगर अनबंद के अधार पर बजार में कीमत अगर गिर गई तो कंपनी गिरी हुई कीमत पर किसानों से किसानों का भुकतान करेगी अगर मालों किसान अपने खेतों में जो फसल पैदा किया कभी प्राक्ते का आपदा आ गई ओला पढ़ ग सबसे खतरनाग पहलू जो है पहलू यह है कि अगर हमारा कंपनी हमारा अनाज नहीं खरीद रही है रिजेक्ट कर रही है अगर किसांद दुबारा उस अनाज को दूसरों का गर बेचना चाहे तो इस कानून में प्रावधान है कि आप इस समझावते का उलंगन करके दूसरे क को आप नहीं बेच सकते हैं इस कानून में सबसे खतरनाग पहलू जो है कि यह नियालीन प्रक्रिया से बाहर कर दिया गया है SDM collector जो है इसका निराकरन करेगा केंदर सरकार का प्रत्निदी निराकरन करेगा कमपनी और किसानों के बीच में अगर कहीं पे कोई बिवाद होता है तो इस मैं High Court Supreme Court जाने के किसानों को अधिकार नहीं दिए गए हैं और हम और आप यह जानते हैं कि SDM और कलेक्टर जो है ये राज जो सकेंदर सरकार के प्रतिनिदी होंगे कमपनी के बड़े बड़े बखील पैर भी करेंगे और किसान के पास इत्ती ताकत नहीं इतना पैसा नहीं है कि उन बखीलों का मुकाबला कर सक है और आखरी में किसान के खिलाप ही फैसला होगा इस कानून ठेका खेती बाला जो कानून है खतरनाक कानून है इस कानून से हमारे देश की खाद्यान सुरक्षा खतरे में पड़ेगी हमारे कमपनियों को अगर ये लगता है कि दुनिया के देशों में कौन सी चीज की जरूरत है अगर उनको लगता है कि रतन जोत पैदा करना ह उनको लगता है मसरूम की खेती करना है तो आई हमारे देश का खिसार अपने खेतों में जो धान पैदा कर रहा है कंपनी उनको मजबूर करेंगी रतन जोत्र शरूम की खेती करने के लिए क्योंकि बीज सा देंगी हम लोगों ने देखा हंदूस्तान के जब East India Company का कबजा था ये जो बंगाल था जब हंदूस्तान और पाकिस्तान नहीं बना था बंगला देश नहीं बना था उस समय East India Company ने वहां के किसानों को बाद किया था नील खेती करने के लिए और जब नील खेती किसानों ने की जमीने उनकी बंजर हुई उर्वाग सक्ति खतम हुई और हमारे देश में अजादी के पहले एक करोड से ज़ादा हिंदोस्तान का नागरिक मारा गया था भूग की बज़े से तीसरा कानून जो है तीसरा कानून का नाम यह कि अत्ति अवस्यक वस्त्वधनियम 2020 संसोधन कर दिया इसक अभी तक हमारे देश का जो कानून था उस कानून में प्रावधान यह था कि हमारे देश का व्यापारी, हमारे देश का ओद्यों के घराना, एक सीमा से ज़्यादा अपनी दुकानों के अंदर किसी भी वस्तु को अधिक समय तक जाम नहीं कर सकता था, इसमें एक कानून बना हुआ था, अब सरकार ने फैंसला किया है, हिंदुस्तान के खेत में जो हम कर दिया गया है, ब्यापारियों को खुली अजाज़ा दे दी गई है, जितना चाहो आप खरीद लो, खरीदने के बाद अपनी गुदामों में ताला डाल दो, बजार के अंदर संकट पैदा कर दो, बजार के अंदर हाहा कार मत जाए, रोटी के लिए जंता तरसने लगेग उसके बाद ये मनचाही कीमतों पर कोदाम के माल को बाहर निकालेंगे, और मनचाही कीमतों पर हमारे देश के अंदर जमा खोरी मुनाफा खोरी बढ़ेगी, इसलिए ये कानून हिंदुस्तान के किसानों के भर पक्ष में नहीं है, ये कानून इस देश की जंता के पक्ष म नहीं है कि खेत कानवन्द कंपणी के साथ होगा हमारे खेतों में जो पेदावारी होगी वो गोदामों के अंदर चली जाएगी उसके वार हमारे देश का जो पूझी पती है अगर उसको लगता है कि दुनिया के अंदर फलानी चीज की जरूरत है तो हिंदोस्तान की जनता को देने की बजाए मुनाफ़ा के लालच में दुनिया के दूसरे देशों के अंदर निर्यात करेगा हिंदोस्तान के अंदर आने वाले समय में खाध्यान संकट पैदा होगा ये इस कानून की बज़े से हिंदोस्तान की जो अबादी है 40% लोग जो लासन की दुकानों से 2 रुपई या 5 रुपई या के लोगा जो अनाज लेते हैं जब सरकार खरीदी नहीं करेगी सार जोने लासन प्रणाली की दुकाने बंद हो जाएंगी FCI की गुदामे बंद हो जाएंगी बेयर हाउस बंद हो जाएंगे और ये जो कानून है ये कानून हिंदोस्तान की सरकार ने अडानियम बानी जैसे जो पूंजी पती है अमेरिका जैसे जो समराजवाद है उनके धवाव में आकर के हिंदोस्तान की खेती हिंदोस्तान के कि अधिल्ली के पांचो जो बार्डर है clicking कफन के पांचो बार्ड़र हैं। इसनपने के बार कितने संसोधन नहीं हो गए अगर ये कानून बन गया कानून में गरंटी भी लेखती लेकिन जब चाहेगी सरकार उन में संसोधन कर सकती है इसलिए सिर्व एक ही रास्ता है हिंदुस्तान की किसानों को मौस ते गर बचाना है देश की अजादी को अगर बचाना है ति जो काले कानून है ये काले कानून वापस होना चाहिए इस सबाल को ले करके हम लड़ रहे हैं और आकरी हम किसान संग्जनों की तरफ से विश्वास दिलाना चाहते हैं वो बहादर तीस किसान जिन्नोंने अपनी सहादत दी है वो भी किसी के बाप है वो भी किसी के पती है किसी के भाई है किसी के सोहाग है ये मोधी सरकार जिंदरिंद मोधी की सरकार, तीस कसानों की सहाधत के नाम पर एक सब्द बोलने के लिए सजयाद नहीं है ऐसी सरकार को इंदुस्तान की सत्ता में रहने का कोई हक नहीं है हम किसान भाईयों से गुजारत करना चाहते हैं इट का जवाब पत्थर देऊ किसान को बचाओ देश को बचाओ यही हमारे अंदोलन का मकसद है संगीत की स्वर लहरीयों से सांस्कृत एक ताने बाने तक चंबल के पी晚上 दोओ से नकसलवादियों के गाल तक जोपडारी से महलो तक गाउसे शेहरों तक व्यापर से उद्ध्योगन राजदीति से कूठमीति तक ढखन न्यूँस आपके हक का आप देख रहे हैं दखल न्यूर